अगर सरीर में दिख रहे हैं ये 10 लक्षड तो याद रखिए ये कोई आम बीमारी नहीं बलकि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक बीमारी के संके थे और जिनको पहचानना बहुत ज़्यादा जरूरी है क्योंकि दैनिक जीवन में हमको ये सारे लक्षड तो दिखाई देते हैं लेकिन हम इन्हें नजर अंदास कर देते हैं और जिसका खामियाजा हमको बात में भुगतना पड़ता है जब डॉक्तर बनाता है 10 लाग से 20 लाग का बिल तब बैठ जाते हैं लेकर हाथ और कहते हैं आई हो माई कोई पहिले बतहिले रहर तो इतना खर्चा ना बहिल रहत भाईया सभी लोगों के लिए आज का वीडियो बहुत ही जादा इंपोर्टेंट होने वाला है क्योंकि आज के वीडियो में हम उन 10 लच्छडों पे चर्चा करने वाले हैं जो लच्छड अगर दिखाई दे रहा है तो आज ही सावधान होने की जरुवत है तो हलो दोस्तो मेरा नाम है नीदी और हमें आपकी अपने सबसे प्यारी बाईलोजी फकेल्टी नीदी मैम और आप सभी का स्वागत करते अपने चैनल जस्ट विल क्लासेज में और आज डिसकस करेंगी उन 10 लच्छडों के बारे में तो क्या सभी लोग तयार हो अरे बोलो तयार हो तयार करो हमारे चैनल को और दोस्तों के साथ से यह जरूर करें और आए स्टार्ट करते हैं अपना आज का क्लास हमारा सरीर अकसर तमाम तरह की बीमारियों के बारे में संकेत देता है लेकिन लोग इने देख कर भी नजर अंदास कर देते हैं ऐसे वर्मिंग साइन अगर आप समय रहते भाब ले तो बीमारियों का बड़ा संकर सिर से टल सकता है डॉक्टर्स खुद मांगते हैं कि यह वर्मिंग साइन पहचान कर आप अपनी सेहत का अंदाजा लगा सकते हैं ठीके तो अगर आपके सरीर में भी यह लच्छड दिखाई दे रहे हैं और आप भी इनको न जिबूर कर सकता है वो लच्छड कौन कौन से एक एक करके हम क्या करने वाले डिसकस करने वाले हैं पहला यूरीन वाश्रूम जाते यूरीन की बात करेंगे यूरीन भी आपको क्या करता है बीमारियों के बारे में बताता है यूरीन का रंग यूरीन के बारे में यूरीन क गंद इससे आप पहचान सकते हो कि आपको कोई बीमारी है या नहीं है वाश्रूम जाते वक्त कभी आपने अपने यूरीन के रंग को गौर से देखा है क्या यूरीन का मतलब होता है मुत्र जब आप वाश्रूम जाते हो तो कभी आपने अपने वाश्रूम या फिर यूरीन को दिशान से देखा कि उसका color क्या है तो देखो Yurine का रंग भी आपको health के बारे में बता सकता है डॉक्टर का कहना है कि Yurine का रंग सामाने तोर पर हलका पीला होना चाहिए साथ ही इस बात का भी ख्याल रखना चाहिए कि उसमें कोई तेज तीज दुरगंद ना आ रही हो अगर ऐसा नहीं है तो चिंता की कोई बात नहीं है ठीक है अगर आपका यूरीन हलके पीले रंग का है उसमें किसी भी प्रकार का तीज दुरगंद नहीं है तो आप समानने हो लेकिन अगर आपकी यूरीन का रंग चेंज हो रहा है यूरीन के रंग में बदलाव देखने को मिल रहा है तो फिर चिंता का विशे फिर ये कोई न कोई बीमारी का संकेत है इसे तुरंत दिखवाने की जरुवर थे दूसरा खराब नाखुन होट की तरह आपके नाखुन भी आपके फिट या अनफिट होने के और इसारा करते हैं जब भी हम कि मुँ में लार बनना बंद हो जाएगा आपका होट पूरी तरीके से शिकुड जाता है जिससे आप तुरंत पहचान लोगे कि हाँ मेरे सरे में पानी की कमी हमें चक्कर आने वाला है उससे पहले आप पानी पी लेते हो तो बहुत सारे लोगों को ये नहीं पता ठीके बह और तो आप को पता रहता तो आप तुरंत क्या करते पानी पीते ना, तो आप लोगों को यह सारी चीजे अपने सरीर में होने वाले बदलाव को देखकर अन्दाजा लगाना होगा कि हाँ अगर मेरे सरीर में ये बदलाव हो रहा है तो ये रोग हो सकता है उसी तरीके से नाखुन अगर नाखुन नाखुन भी आपको बताते हैं कि आपका सरीर फिट है या अनफिट है हाथ या पैर के नाखुन में अजीव सी लकीरे निसान या उनका रंग बदलना आपके अस स्वस्त होने की और इसारा करते हैं, इनका रंग हमेशा लाल होना चाहिए, सरीर किसी गंभीर रोग की चपेट में तो नहीं, नाखुन इससे जुड़ा संकेत दे सकता है, अगर आपकी नाखुन पर धारियां आजाए, लाइन आजाए, ये लाल रंग के जगव किसी और का दिखाई दे दे, तो ये आपका क्या है, ये रोग का कारण है, ये एक संकेत का कारण है, अगला कम हाइट, आपने लोगों के कद बढ़ने के बारे में तो सुना होगा, लेकिन क्या आपने कभी हाइट घटने के बारे में सुना, आप सोचोगे कि हाइट बढ़ता है, घ बात कर रहे हैं जिनका प्रोटीन और कैल्सियम जैसे महत्वपुर्पोसक ततों के ना मिलने के वज़े से घटने लगता है तो अगर आपके मन में है कि हाइट केवल बढ़ता है घटता नहीं है तो गलत फैमी है अगर आपके सरीर में कैल्सियम फॉस्फोरस की कमी होगी तो आपकी हडिया सिकुडने लगेंगी बैठने लगेंगी जिसके वज़े से आपको आपका हाइट घटता हुआ आपको दिखाई देगा चौथा लच्छर बॉडी फैट परसेंटेज एक स्वस्थ सरीर के लिए बॉडी फैट परसेंटेज का बैलेंस होना बहुत जरूरी है बॉडी फैट परसेंटेज बढ़ने का मतलब है कि आपके सरीर में लीन टिशू से ज़्यादा फैट टिशू बन रहे हैं जो कमजोर मांस पेशियों की वज़ा से होता है रनिंग वाकिंग या किसी भी तरह के फिजिकल एक्टिविटी ना करने की वज़ा से ऐसी समस्या ब दुर्गंद मसूडों में सूजन की वज़ा से कई बार मुह से दुर्गंद आने लगती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपके मुह से आने वाली दुर्गंद का आपके इम्यून सिस्टम से भी कनेक्शन है तो अगर आपके मुह से दुर्गंद आ रहा है ठीक है मुह मह प्रस करने के बाद भी तो कहीं न कहीं आपके immune system में कोई तकलीफ है, immune system में कोई गड़बड़ी है, ठीके, तो यानि मुझ से दुरगंद ना आने का मतलब है कि आप बिल्कुल ठीक है, आपका immune system एक दम ठीक है, लेकिन अगर आ रहा है, तो immune system में कोई न कोई खराबी है, में बता सकती है, तो अगर आपको पैरों में, ठीके, पैरों में या फिर सरीर की निचले हिस्सों में सूजन दिखाई दे रहा है, तो ये आपका kidney, heart, आदी से संबंदित बिमारियों का एक लच्छड बता रहा है, सातवा, dry lip, आपने ऐसे कई लोगों को देखा होगा, जो dry lip की समस्या से जूजते हैं, ठीके, पर हमेशा और उस पर हमेशा lip balm का इस्तमाल करते हैं, होटों का लगाता dry रहना सरीर में किसी बड़ी दिक्कत का संकेत हो सकता है, डॉक्टर्स का कहना है कि होट फटने की समस्या सरीर में विटामिन की कमी के वज़े से होता, अगर सरीर की नींद में सेहत से जुड़े कई रह से छिपे होते हैं, गलत तरह का खान पान, बहुत अधिक कैफिन का सेवन, सरीर से परियाप्त एनरजी का निकलने, इन सभी के वज़े से sleeping disorder होता है, जिससे मतलब है कि नींद से जुड़ी समस्या, या तो आपको नींद नहीं ठीके, सोने की कोशिस करोगे, तो अलग बुरी बहुत अलग प्रकार की खयाल आएंगे, बुरे सपने आएंगे, जिसके वज़े से आप सो नहीं पाओगे, तो ये सभी आपका क्या है, sleeping disorder के अंतरगत आएगा, अगर आपके सरीर को ज़्यादा थकान हो रहा है, ठीके, मौसम के तापमान के हिसाब से ही हमारे सरीर का तापमान बदलता रहता है, लेकिन अगर आप लगातार ऐसी चीजों को महसूस करते हैं, तो जरूर कोई गंभीर समस्या है, हात पैरों का लगातार थंडा रहना, सरीर में बलड सर्कुलेशन की समस्या के कारण हो सकता है, अगर टेंपरेचर बार बार दोखो, टेंपरेचर मौसम के अनुसार बदलता है, लेकिन अगर आपका सरीर बिर मौसम बदल रहा है, आपका सरीर जादा तर ठंडा रह रहा है, तो ये एक गंभीर समस्या का कारण है, और दसमा, खराब स्कीन, स्कीन की क्वालिटी से इनसा की हेल्थ के स्तर को पहचाना जा सकता है आम तोर पर कुछ लोगों को मुहासों की समस्या होती है लेकिन स्कीन से जुड़ी ऐसी दिक्कते अस्वस्त होने का संकेत हो सकती है खराब डाइट आपकी स्कीन क्वालिटी के खराब होने का कारण हो सकती है अगर आपको स्कीन पर आपके सरीर में कुछ गलत चल रहा है तो यहाँ पर हम ने कुछ 10 ऐसे रिजन्स के बारे में देखा जो आपको क्या कर रहा है रोगों के बारे में बता रहा है आपके सरीर से जुड़े हुए 10 बदलाओ आपको गंभिर समस्या से बचा सकते हैं और आपको भी अपने सरीर में इन दसों में से कोई भी लच्छड दिखाई दे रहा है तो तुरंत पता करें कि उस लच्छड का कनेक्शन किस बीमारी से है और ऐसे ही वीडियो के लिए जल्स्ट्वल क्लासे से जुड़े रेकबर फिर से वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों के साथ सेयर करिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर ले बहुत-बहुत धरनेवाई